सु आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कीमो सेलेक्टिविटी के बारे में कीमो सेलेक्टिविटी क्या होती है अगर ये क्यूशन आता है तो क्या क्या चीज़ा आपको लिख करके आनी है यह हमारा डिसकनेक्शन का साथवा या आठवा वीडियो है जिसमें हम कीमो गुरूप पर हमें reaction करानी है तो उस condition में उसे हम बोलते हैं chemo selectivity और जो reagent इस तरीकी का काम करता है उसे हम बोलते है chemo selective reagent अब देखते हैं कैसे लिखना है इनको if इने molecule two functional group are present यानि कि अगर किसी molecule में दो functional group present होते है in which reagent are react with only one functional group जिसमें से एक functional group पर ही reaction करता है reagent then the reagent is called chemo selective reagent उस type के reagent को हम chemo selective reagent कहते हैं reaction is called chemo selective reaction और उस reaction को हम बोलते है chemo selective reaction और यह सारा सारा जो phenomena होता है ना उसको हम बोलते है chemo selectivity and overall phenomena is called chemo selectivity इस phenomena को इस घटना को हम chemo selectivity कहते हैं इसका एक example लेते हैं यह हमारे पास एक molecule है जिसमें एक तो हमारे पास keto group है एक हमारे पास ester group है अब इन में से reactivity हमारे पास keto group की सबसे ज्यादा होती है और जो sodium borohydride होता है वो selectively reduction करता है कार्बोनिल groups का कार्बोनिल group जैसे aldehyde ketones का और जितने भी बाकी के functional group है उन पर यह reaction नहीं करता है तो sodium borohydride केवल और केवल कार्बोनिल groups पर ही reaction करता है इसलिए इस CO group को यह change कर देगा alcoholic group में यहाँ पर OH मना देगा ठीक है और जो बाकी का जो हमारे पास यह ester group है यह ester group ऐसे की ऐसे यहाँ पर product में product में हमें देखने को मिलता है product में हमें देखने को मिलता है और अगर इसकी reaction lithium aluminium hydride की presence में कराई जाते है यानि कि इसका reduction अगर हम lithium aluminium hydride से कराता है जो की काफी strong reducing agent होता है तो यह दोनों के दोनों functional group का reduction करतेता है और उनको alcohol में change करतेता है यानि कि lithium aluminium hydride जो है ना वो selective reagent नहीं है यह functional group का reduction करता है लेकिन हमारे पास sodium borohydride होता है वो केवल और केवल सी ओ गुरूप का reduction करता है एस्टर गुरूप का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता है इसलिए यह selectivity शो कर रहा है इसलिए यह selective reagent है ठीक है तो sodium borohydride is selective reagent विच और विच रियक्टिवली रिडूज ओनली कार्वोनिल फंक्शनल गुरूप यह केवल और केवल कार्वोनिल फंक्शनल गुरूप का reduction करता है एंड अधर फंक्शनल गुरूप डज नोट इफेक्टेड और जो बाकी का जो फंक्शनल गुरूप बचा हुआ है एस्टर जो बचा हुआ है उसका यह कुछ भी नहीं बिगाड़ता है इसलिए यह selective शो कर रहा है इसलिए हमारा एक selective reagent है जो कि chemo selective शो कर रहा है तो यह reaction जो होगी यह chemo selective reaction है यह reaction chemo selective reaction नहीं है ठीक है guidelines for chemo selective हमारे पास कुछ गाइडाइं होते हैं कुछ हमारे पास होते हैं कुछ हमारे पास reactions होती हैं उनमें हम किस तर bauen के से शो कर आ शकते हैं कि रियुप सैलेक्टिविटी शो कर आ सकते हैं वह मिना सबस्रामांगाइड कि chemo ग्रूप प्रजेंट है और उनमें से एक फंक्शिनल क्रूप की रिय क्टिवीटि ज्यादा है और अधूiquement दूसरे फंक्शिनल गूरूप तो जो रियक्टिव फंक्शिनल क्लूप है रिय क्लिकेशन selectively उसका reaction होगी उसकी reaction selectively होगी इसे हमें एक example से समझते हैं यहां हमार पास एक molecule है सबसे पहले इसमें disconnection कराने वाले हैं कहां से होगा इस oxygen और इस pH के carbon का disconnection होगा carbon oxygen disconnection इस तरीके का arrow आएगा disconnection का तो यह दो molecule हमें मिले गए देखो यहां पर मैंने synthetic equivalent direct बना दिया है यहां पर negative charge आएगा negative पर जाकर कौन चिप केगा H+, ठीक है H+, यह हो H बन जाएगा और pH पर क्या आएगा pH पर आएगा positive charge जहां पर iodine, iodine इसे best living group अच्छा खासा living group है यह जाकर के वहां पर चिपक जाएगा यह हमारे पास दो synthetic equivalent बनने वाले है अब इन में से यह हमारे पास बन चुका है अब इसको आगे भी हम तोड़ सकते हैं तो यहां पर इसका FGI कराएंगे सबसे पहले, जो COOH जो group है इसे CS3 में change कर लेंगे FGI करा करके, क्योंकि हमें CS3 से COOH group बनाना आता है ठीक है, CS3 बन चुका है अब हम इस CS3 को भी ला सकते है तो हमें इसको ना हमें इसको फिनोल में convert कर लेते हैं क्योंकि यहां इस फिनोल में हम CS3 आराम से जोड सकते हैं इसके पहरा पोजीशन पर जो की Friedal Craft Alkylation से हम कर सकते हैं तो इसमें से CS3 को हटा देंगे और हमारे पास यह simply starting material आ जाएंगे जिसमें फिनोल है जब हम फिनोल की देखो synthesis में देखते हैं फिनोल की reaction जब हम CS3, CL और AL, CL3 की presence में कराते हैं तो Friedal Craft Alkylation reaction होती है जिससे जो यह जो फिनोल है इसकी और तो और पैरा पोजिशन पर कहीं पर भी आसकता है CS3 लेकिन हमें चाहिए कहां पर पैरा पोजिशन पर तो हमें पैरा प्रोड़क्ट अचिव हो जाएगा इसके बाद इसमें जब हम K94 का acidic solution डालते हैं तो वो जो K94 का acidic solution है वो alkyl group को COOH group में change कर देता है कहीं पर भी आपको CH3, C2H5, C3H जो भी group आता है alkyl group जो भी आता है इस alkyl group को COOH group में change कर देता है K94 का acidic solution ठीक है अचिव हो चुका है यानि कि मैं यहां तक पहुँच चुका हूँ ठीक है अब क्या काम करूँगा मैं base डालूँगा और base क्या काम करता है H plus को निकाल देता है अब यह H plus भी जाएगा यह H plus भी जाएगा ठीक है यह दोनों H plus जाचुके हैं आप देखो यहां पर ना यह जो site बनी है यह site कम reactive है as compared to is cake कि देखो क्योंकि यह जो negative charge है यह D-localization में BG हो चुका है लेकिन यह जो है यह इतना ज़्यादा BG नहीं है यह भी जाएगा D-localization में लेकिन यह ज़्यादा reactive है क्योंकि यहां पर यह जो है ना यह negative charge किसी भी क्योंकि यह जो negative charge है ना यह negative charge यहां पर भी जाएगा लेकिन ये साइट ज़्यादा रियक्टिव होगी as compared to इसके क्योंकि यहाँ पर negative charge ज़्यादा बिजी रहेगा यहाँ पर negative charge इस oxygen पर बहुत कम रहेगा और यहाँ पर oxygen पर रहेगा ये negative charge तो ये साइट ज़्यादा रियक्टिव है as compared to इसके यह तो हमेंसा डी लोकिलाइजेशन है जाता रहेगा यहां से यह यहां पर जाएगा फिर यहां पर यहां पर यहां पर यह जाता रहेगा लेकिन यह जो है ना यह इतना जादा नहीं जा पाएगा इसलिए यहां पर जब हम आयोडोव एंजीन की रियक्शन कराएंगे तो आइडो bendzing में यह यह बहार निकलेगा और यहां पर जो पोजिटीव चार्ज आएगा वो यहां पर जाकरके इस बाइस प्रजा करके चिपक जैगा और हमें यह देखने को मिलेगा यह यहांपर यहांपर हमें selectivity देखने को मिल रही है हमारे हमारे पास जो दो functional group है, अब इन दोनो functional group में ये जो बने हुए है, इनके जो h plus निकलने के बाद जो हमारे पास बना है, इन में से इनकी reactivity के according हमारे attacking species जुडने वाली है, तो यहां पर ये जो negative charge है, ये बिजी हो चुका है, ये इतना जादा बिजी नहीं है, इसलिए ये इसक निकलते ही, ये जो positive charge है, ये इसका oxygen पर जाकर के जुड़ेगा और ये बना लेगा, अब हम simply h plus ट्यालेंगे, protonation करेंगे, ये h plus जाकर के आपर चिपक जाएगा और co h बना लेगा, ठीक है, तो final product हमें ये यहां पर मिल जाता है, ये हमारा starting material था, ये same to same है, ये और ये same to same ह ठीक है, तो यहां पर हमार जो functional group हैं, उनकी reactivity के according हमारे पास selectivity देखने को मिलती है, ठीक है, अगली है, if इने molecule to same functional group are present, अगर किसी भी molecule में दो same functional group present होते हैं, then by the help of selective reagent, तो उस condition में selective reagent की help से we can achieve selectivity, उस condition में हम selective reagent की help से achieve कर सकते हैं, selectivity, chemo selectivity अचीव कर सकते हैं, वो किस तरीके से करेंगे, वो देखते हैं, ये हमारे पास एक compound है, इस compound का नाम क्या है, ortho meta, meta nitro aniline, ठीक है, ये हमारे पास compound है, इसमें सबसे पहले FGI करेंगे, FGI कराकर के हम इ NO2 बनने के बाद, ये दोनों NO2 गुरूप हम जोड़ सकते हैं, इसलिए इसको हम benzene में convert कर लेंगे, क्योंकि देखो, हम इस benzene में इन दोनों NO2 गुरूप को आराम से जोड़ सकते हैं, nitration process के थुरू, अब यहां पर हम इस selectivity कहां पर show हो रही है, यहां पर नहीं पता यह हमें पता चलेगा, इसके synthesis में, यह क्या है, इसका synthesis process, यह synthesis process है, अब इसमें क्या हो रहा है, हमारे पास यह simply starting material है, अब इसमें सबसे पहले हम H2SO4, HNO3 का mixer डालेंगे, nitration process होगी, यह यहां पर बन चुके है, अब आगे हमें selectivity show होगी, अब देखो, यहां पर इस NO2 को हम HNO2, NH2 में change करना है, और एक को ही करना है, किवल एक को ही करना है, इसलिए selectivity show हो रही है, यहां पर NO2 है, लेकिन एक को ही मुझे NH2 में change करना है, तो क्या मिलाऊंगा, मैं SNHCL नहीं मिला सकता हूँ, क्योंकि SNHCL जो होता है, वो reduction तो करता है, NO2 को NH2 में तो change करता है, SN plus HCL, ल इसे हम selectivity नहीं कहते है, selectivity हम उसे कहते है, जिन में से एक functional group का ही, एक functional group पर ही reaction हो, जैसे लिए NH4 का X और sulfur, यह हमारे पास एक compound है, जो की chemoselective reagent की तरह यहां पर behave करने वाला है, chemoselectivity show कराने वाला है, इसकी presence में इस NO2 group का reduction होगा, और यह केवल एक, इन में से कोशा भी एक NO2 group, NH2 में change हो जाएगा, इसलिए इस reagent को chemoselective reagent कहते हैं, जो की NH2 को selectively NO2 का reduction करता है, ठीक है, तो यहां पर अगर हमारे पास दो-दो अलग-लग functional group हैं, तो इस तरीके से एक NO2 को हम change कर सकते हैं, NH2 में, अगर हम ऐसा NHCL लेते हैं, तो वो तो दो NO2 को ही NH2 में change करतेगा, तो थर्ड है, if we want to react less reactive functional group, in the presence of more reactive functional group, then we can use the concept of protecting group, अगर देखो, हमारे पास दो-दो functional group हैं, जिन में से एक reactive है, और एक less reactive है, तो उस condition में, अगर मुझे reaction करानी है, less reactive site पर, less reactive हमारे functional group तो उस condition में, मैं protective group का use कर सकता हूँ, protection कर सकता हूँ, जो reactive group है न, देखो, सबसे पहले reactive group react करेगा, उसके बाद less reactive group react करता है, तो सबसे पहले मैं reactive group है, उसका protection करा देता हूँ, उसे protect करा देता हूँ, अब उसका protection होने के बाद, जो less reactive है हमारे पास functional group है, उसका मैं, उस पर मैं reaction करा सकता ह वो देखते हैं किस तरीके से ये ंelnा पास KGO है इसमें हमारेcock होग्रूप है और सिर रियेक्टिव तो यहां पर यह मुझे रियेक् обяз करानी है के वले इस इस matter पर इस में मैं इस tenho group का protection किरा देता हूं और protection के लिए मैं यूज करता हूं इथाइल इथाइल glyco water ठीक के अब इस इताइल गलाइकोल की परजलBoy आ फिश्ञ में से your group का protection करा देता हूं किस तरीके से होगा यह जो oxygen है ये इन दोनों hydrogen को ले करके H2O बना करके बाहर हो जाएगा और मुझे ये species देखने को मिलेगी जिसमें से ये जो CO group है ये पूरी तरीके से हट सुका है अब इसे मैं दोबाला भी ला सकता हूँ वो कैसे लाँगा वो मैं बाद में बात करूँगा ठीक है तो ये इसका protection हो चुका है अब आगे हम lithium aluminum hydride जब हम इसमें डालेंगे तो इसका reduction हो जाएगा ये reduce हो जाएगा अब अगर हम direct lithium aluminum hydride डालते हैं तो सबसे पहले ये group का, इस group का reduction होता और उसके बाद इसका reduction होता लेकिन मुझे selectively ester का reduction कराना है तो उस condition में keto group को protect करा दूँगा protection करा दूँगा protection को अब देखो यहाँ पर हमारे पास compound बन चुका है alcohol बन चुका है ester से अब alcohol बनने के बाद इस CO group को मुझे दोबारा लाना है उस condition में मैं क्या करूँगा D protection अब D protection में क्या होगा देखा यहाँ से H देखो यहाँ पर यह bone तूटने वाले है अब यह bone तूटने के बाद यहाँ पर क्या आएगा H यहाँ पर क्या आएगा OH ठीक है अब उस condition में यहाँ पर देखो oxygen high electron negative atom oxygen high electron negative atom hydrolysis कराएंगे तो H plus हम्मेसा H plus जाता है और पीछे इस carbon पर क्या आता है OH OH जब आ करके जुड़ चुके हैं इस carbon पर अब एक ही carbon पर दो OH ग्रूप unstable होते हैं उस compound में तुरंत H2 बाहर हो जाता है अब H2 बाहर होने के बाद देखो यहाँ से कुछ इस तरीके से H2 बाहर होने वाला है यह H, यह OH बाहर हो जाएगा और यह oxygen बचा हुआ है यह double bond बना करके यहाँ पर keto group बना लेगा यानि कि keto group को हम दोबारा ला सकते हैं इसका हम protection करा सकते हैं और protection करा करके इसको हम protect करा लेंगे protect क्यों करा रहे हैं क्योंकि यह more reactive है इस पर हमें reaction नहीं करानी है इसलिए इसका protection करा रहे है protection कराने के बाद इसका हम easily deprotection भी करा सकते हैं ठीक है तो by the help of concept of protecting group protective group की help से हम आराम से selectivity show करा सकते हैं हमारे compound में हमारी fourth guideline है if in the sub-state two same functional groups are present then by the help of one equivalent of reagent we can observe selectivity अगर हमारे पाद sub-state में दो functional group है और same functional group है यहाँ पर OH-OS same functional group है लेकिन एक का ही लेकिन एक पर ही हमें reaction करानी है उस condition में हम किसी भी reagent का one equivalent यूज कर सकते हैं यानि कि अगर मैं इसका एक molecule यूज कर रहा हूँ तो मैं अपने reagent का किवल एक molecule यूज करके एक ही OH पर reaction करा सकता हूँ दूसरे OH को हम ऐसे के ऐसे रख सकते हैं देखो यहाँ पर मान लो यह है हमारे पास sub-state है यह अब मैं इसमें base add कर रहा हूँ और NOH add कर रहा हूँ अब NOH का किवल मैं एक molecule यूज कर रहा हूँ और इसका भी मैं केवल एक molecule यूज कर रहा हूँ acid base reaction होगी यह H plus निकलेगा base के OH के साथ यह react करके H2O बाहर निकाल देगा तो यहाँ पर केवल मेरे पास NOH का एक molecule है इसका भी एक molecule है तो उस condition में यानि कि एक equivalent यूज कर रहा हूँ एक molecule यूज कर रहा हूँ तो उस condition में भाईसाब एक ही OH पर reaction हो सकती है दूसरे OH पर reaction करने के लिए मेरे पास OH NOH है यह नहीं उस condition में मैं दूसरे OH को ऐसे की ऐसे रख सकता हूँ by the use of one equivalent of reagent ठीक है reagent का एक वी equivalent यूज करके मैं यहाँ पर selectivity दिखा सकता हूँ ठीक है तो यह बन चुका है देखो यहाँ से H+, निकल गया negative charge आ गया अब CS3I यानि कि methyl iodide यूज करके methyl iodide की reaction इसके साथ कराएंगे iodine बाहार निकलेगा यह अच्छा खासा living group है आराम से निकल जाएगा CS3 जाकर के इसके पास जुड़ जाएगा और हमें product मिल जाएगा यहाँ पर हमें selectivity मिल सकती है अगर हम one equivalent of reagent यूज करें तो यह हमारी कुछ guidelines है जिनके थुरू हम यह देखते हैं किस तरीके से selectivity होती है किस तरीके से हम selectivity देख सकते हैं किन-किन compound में किन-किन reagents के थुरू हम selectivity शो करा सकते हैं तो अगर यह question आता है तो यह सारी चीजे लिखना sufficient है इतना बहुत है ठीक है तो यह था हमारी कीमो selectivity का यह वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें, share करें और subscribe करें हमारी channel को धन्यवाद जहिन